तो जारकन विदानसभा के चुनाओं का एलान जल्द ही हो सकता है और ऐसे में सभी निताओं में टिकट लेने के लिए होड मची वही है इसी कड़ी में राची के युवा और तेज तरार नेता जारकन प्रदेस कॉंग्रिस कमीटी अल्प संक्या विभाग के राची महानगर अध्यक्ष हुसैन खान ने भी हटी और राची विदानसभा के लिए अपनी प्रवेल दाविदारी जारकन प्रदेस कॉंग्रिस कमीटी आला कमानों के सामने पेस कर दी है आज हमारे जितने भी पतरकार बंदू है सबको मैंने अमंतित किया है इसका मेन रीजन यह है कि मैंने रांची विधान सवा से और हटिया विधान सवा से दावेदारी की है और जो परिस्तिती है जिस तरह से आने वाले कुछ दिनों में कुछ महनों में चुना होने वाली है तो जिस तरह अभी सभी लोग सभी निता अपना अपना दावेदारी कर रहे है तो मैंने भी अपना दावेदारी दोनों विदान सवाद छेतर में के लिए मैंने दावेदारी किये और यह मैं आगरा करूँगा अपने आला कमान जो जहरकंड के हमारे अध्यक्ष पर्देश अध्यक्ष नवनिक्त कमरेश जी परभारी मीर सहाब, उमेर खान सहाब हमारे अब संकर के परभारी है और दिल्ली मेंबैठे जितने हमारे आला कामान है सबसे मैं यही आगरह करूँगा और विलतजा करूँगा कि वो मुझे मौका दे कि मैं जिस तरह से काम किया हूँ पिछले आठ सालों से मैं एक कार करता हूँ और आने माले दिनों में अगर मेरे को टिकट मिलता है मौकाद अगर देती है पार्टी मेरे को दावेदारी बनाती है तो भी मैं एक कार करता के रूप में ही काम करना चाहूँगा और करूँगा और महनत से और इमंधारी से मैं काम कर रहा हूँ जो सभी लोग देख रहे हैं सभी जान रहे हैं और मैं तो चाहता था कि मैं चुनाओ ना लड़ू लेकिन हमारी जंता जो हमारे हाटिया छेतर के है राची छेतर के जो जंता है उन्होंने मेरे को फुरसाहन दि या कि नहीं हुसेन जी आप चुनाव ड़िये और हम लोगों के सरप्रस्त बनिये ताकि आपके जैसे निता अगर हमारा विधायक बन जा तो आने माले दिन में हम लोगों को अच्छा बेनेफिट मिलेगा दूसरी चीज क्योंकि स्री राहुल गांदी जी का भी कहना है यही उनका है कि जिसकी जितनी भागेदारी उसकी इतनी हिस्सेदारी इस साबसे भी अलब संक्यक के तरफ से हम कोट हम लोगों को टिकट यहां मिलना चाहिए तो यह मैं आगरा करूंगा आपके माध्यम से भी मै करना चाहता हूं कि टिकट हमको दिया जाए और एक उमीद मेरे को हमारे तरफ रखा जाए जिससे मैं आगे